एक दिन खास तौर पर सुंदर मौसम में टूनी चिड़िया ने अपने दोस्त कालू कौआ को देखा जो खुश नजर आ रहा था। कालू, आज तुम खास क्यों लग रहे हो? टूनी ने पूछा। हाँ टूनी, आज मेरा खास दिन है। मैं आज गोरी कोई के साथ वेडिंग हाँ, कालू ने खुशी से बताया। वाह, बहुत बधाई हो। तुम्हारी शादी में मैं जरूर शामिल होंगी, टूनी ने उत्सुकता से कहा। कालू कौआ ने उसे धन्यवाद दिया और उसे अपनी शादी में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया। शादी के दिन टूनी चिड़िया ने अपनी सजीवता और खुशी के साथ कालू कौआ की शादी में शामिल होने के लिए जंगल में रवाना हो गई। वहां पहुंचकर वह देखने के लिए उत्सुक थी कि कैसे उनके दोस्त की शादी का माहौल होगा। शादी में खास धूमधाम और खुशियों का माहौल था। सभी पक्षियों ने खूबसूरत गाने गाए और खाने का मजा लिया। टूनी चिड़िया ने भी अपने दोस्त के साथ नृत्य किया और उनकी खुशी में हिस्सा लिया। शादी के बाद कालू कौआ ने टूनी को धन्यवाद दिया क्योंकि वह उसकी शादी में उपस्थित थी। टूनी, मैं तुम्हें धन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि तुमने मेरे खास दिन में शामिल होकर मेरी खुशी को और भी बढ़ा दिया, कालू ने कहा। बिल्कुल कालू, मैं भी खुश हूँ कि मैंने तुम्हारी खुशी में हिस्सा लिया। तुम और गोरी कोई हमेशा खुश रहो, टूनी ने कहा। कालू कौआ और गोरी कोई ने टूनी चिड़िया को धन्यवाद दिया और उनका साथ दिया क्योंकि वह उनकी शादी में उपस्थित थी। इस खास दिन में सभी का दिल खुशी और उत्साह से भरा था। इस प्रकार टूनी चिड़िया ने अपने प्यारे दोस्त कालू कौआ की शादी में खुशियों का हिस्सा बनाया और उनके खास दिन को और भी खास बनाया। यह एक अद्भुत और यादगार अनुभव था जिसे वह हमेशा याद रखेगी।
Comment, share and subscribe my channel for cartoon video.